नमस्कार, मैं हूँ सविता, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम बहुत ही आसान मिठाई की रेसिपी बनाएँगे और ये सिर्फ तीन चीज़ों से तैयार हो जाएगा। और इसे हम हरे नारियल यानी जो पानी वाला होता है ना, उससे बनाएँगे। तो चलते हैं किचन में। यहाँ मैंने नारियल को तोड़ लिया है और इसको हमने नारियल के सेल से अलग कर ले रहे हैं। तो इस तरह से हम इसे इसकी गरी अलग कर लेंगे और इसको एक जिसे हम आलू छीलते हैं ना, उससे ही हम छील लेंगे। तो ये अच्छे से साफ़ हो गया। अब हम छीलने के बाद एक बार पानी में इसे धुल लेंगे तो जो छोटे छोटे पीस हमारे लगे हुए हैं छिलके के, वो निकल जाएँगे। तो इसे हम इस तरह से पानी से धुल लेते हैं और ये एकदम साफ़ हो जाएगा। जो नारियल के छिलके का इसमें लगा हुआ था वो सब पानी में निकल गया। अब हम यहाँ पे एक कद्दूकस लेंगे और कद्दूकस में ये दो तरह के छेद होते हैं, एक बड़ा और एक छोटा। तो हम छोटे साइड से इसे ग्रेट कर लेते हैं। इस तरह से हम ग्रेट करेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये ग्रेट हो जाएगा। और ये हमारा नारियल पूरा ग्रे हमने कद्दूकस कर लिया है और इसे हम कप से नापें तो दो कप होगा और वेट में ये लगभग 200 ग्राम है। और यहाँ हमने गैस पर कढ़ाई रख दिया है और इसे हम हल्का सा भुनेंगे। तो हम आँच को धीमी रखेंगे और सिर्फ नारियल का हमें हल्का जो ऊपर पानी पानी सा हुआ है उसको सुखाना है। इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं होने देना और धीमी आंच में हल्का सा हमें भूनना है। नारियल लगभग सूख गया है। सिर्फ ऊपर जो पानी सा हो जाता है ग्रेट करते समय उसे ही भून सुखाना है, बाकी ज़्यादा नहीं भूनना। और अब ये एक कप हमने 200 ग्राम करीब चीनी लिया है। आँच को लो रखेंगे और इसे हल्के से इस तरह से मिला लेंगे। और अब हम इस स्टेज पे डालेंगे इसमें एक कप घर की मलाई। ये हमने दूध से मलाई निकाली है, ये लगभग 200 मिलीग्राम होगा।
और अगर मलाई नहीं है तो आप एक कप दूध डाल दें और जब आप दूध डालेंगे तो उसके साथ एक चम्मच आपको घी डालना पड़ेगा। लेकिन अगर आप मलाई डालते हैं तो घी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब ये धीमी आंच पे जब हमारी चीनी घुल जाए तब हम आँच को थोड़ा सा तेज़ कर देंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए पकाना है। अब चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई है तो आँच को तेज़ करते हैं और यहाँ पे हम अच्छे से इसे पका लेंगे। और आधा चम्मच हम डालेंगे इलायची पाउडर। आप चाहें तो केवड़ा का डालें या गुलाब जल भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो डालें। जब ये तैयार होगा तो कढ़ाई में बीच में इकट्ठा होने लगेगा। इसी तरह तेज़ आंच में चलाते रहना है और ये लगभग रेडी हो गया। देखिए एकदम कढ़ाई के बीच में इकट्ठा हो गया है। तो अब इस स्टेज पे हम गैस को करेंगे बंद और इसे एक थाली या प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और यहाँ पे हम हल्का सा मोटा लेयर फैलाएँगे। आपको जितना मोटा चाहिए आप उतना मोटा फैला सकते हैं। मैंने इसे लगभग एक इंच की मोटाई में फैलाया है। तो अब इसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट डालेंगे। तो मैं पिस्ते की कतरन डालूँगी। आप इसमें चिरौंजी और बादाम जो भी आपको पसंद हो डाल सकते हैं। तो इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे हाथ से। और ये हमारा ठंडा हो गया है बर्फ़ी। अब इसे हम मनचाहे आकार में काट लेंगे। और सबसे अच्छी चीज़ की ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है और घर पर आराम से 10 से 15 मिनट में बन जाती है और कोई भी मिलावट नहीं है, शुद्ध रहती है। तो एक बार ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। और इस तरह से हम काट लेंगे। और ये ऊपर से ड्राई और अंदर से एकदम जूसी बनी है। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे उससे बहुत सपोर्ट मिलेगा और आपके कमेंट द्वारा हमें प्रोत्साहन मिलता है। आपके प्रोत्साहन की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।